99% लोग अपनी सेल्फ इमेज को खो देते हैं।
वर्तमान में आप कहाँ हो इस बात से फर्क पड़ता है और भविष्य में आप कहाँ जाना चाहते हो ये बहुत महत्वपूर्ण
कि हम उस बच्चे को लिबरेट करके ला रहे हैं जो फंसा हुआ है।
जी। तो कोई ना कोई एक काम ऐसा जरूर है जो आप बहुत बढ़िया कर सकते हैं, आपको केवल वही पहचानना है। दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं legends of nation की सीरीज में। और आपको पता है कि हर बार हम एक ऐसे सेलिब्रिटी गेस्ट को बुलाते हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में हजारों लाखों करोड़ों लोगों के दिल में जगह बनाई है और साथ-साथ उनकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने में उनका बहुत बड़ा रोल है। तो ऐसी एक शख्सियत आज हमारे साथ में है, NLP coach sir ram verma ji. Ram verma sir, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है, क्योंकि आप Legends of nation तो हैं ही हैं, साथ साथ हम लोग आपको देखते हैं बहुत लंबे समय से, मतलब अगर पब्लिक स्पीकिंग इंडस्ट्री बोलूँ तो पिछले लंबे समय से हम आपको देखते आ रहे हैं।
Thank you Amit ji.
तो पहले तो मेरे, मेरे लिए एक सौभाग्य की बात है आज आप हमारे साथ में हैं। सर, जनरली ना ये कहा जाता है कि भाई सात से आठ घंटे की नींद हम लेते हैं तो नींद पूरी होती है, और ये बिलीफ सबके मन में है, शुरू से बताया, डॉक्टर्स भी कहते हैं सात आठ घंटे से कम सोना नहीं है, सात आठ घंटे से कम सोना नहीं है। अब मुझे ना अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना था। अब ट्रांसफॉर्म करने के लिए अगर आप वर्क फ्री वेले बंदे हैं ना, तो आप कभी भी लाइफ में कुछ भी कर सकते हैं, कभी भी जिम जाओ, कभी भी डाइट करो, कभी भी सो, रिलैक्स करो, कुछ भी करो। अगर आप वर्किंग हैं और उसमें भी बहुत बड़ा प्रेशर है पूरा, आपको सेमिनार्स भी देखने हैं, वर्कशॉप भी देखने हैं, इंस्टीट्यूट भी देखना है, फैक्ट्री सेटअप देखना है, शोरूम देखना है, तो टाइम कहाँ से निकालेंगे? ट्वेंटी फोर आवर तो सबके लिए फिक्स है। तो मुझे एक महान गुरु ने एक बढ़िया बात कही थी, उन्होंने कहा था कि भाई अमित, अगर टाइम निकालना ना एक्स्ट्रा, तो वो समय देता हूँ जो तुम पहले ही वेस्ट कर रहे हो। सुबह पाँच बजे से सात बजे तक क्या करते हो? मैंने कहा ये सोता हूँ। कह रहे रात को कितने बजे सोते हो? मैंने कहा ग्यारह बजे। उन्होंने कहा तो इसका मतलब ग्यारह बजे से लेके सात बजे तक आप इतने घंटे सो जाते हो, उनमें से अगर दो घंटे निकाल लो तो आप अपना वो लक्ष्य हासिल कर सकते हो जो करना चाहते हैं। तो मैंने कहा सर मैंने सुना हुआ है कि सात आठ घंटे तो मिनिमम सोना चाहिए और जितना वर्क प्रेशर मेरे ऊपर है तो मुझे दस घंटे भी कम पड़ते हैं। तो उन्होंने एक टेक्निक सिखाई मुझे और मुझे स्टार्टिंग में उस पर बिलीव नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। उन्होंने कहा जब हम रात को सोते हैं ना तो सोते समय क्या होता है, आपको जल्दी नींद क्यों नहीं आती? मैंने कहा क्योंकि मैं सुबह लेट उठता हूँ। उन्होंने कहा नहीं, जल्दी नींद इसलिए नहीं आती क्योंकि आपके मन में थॉट्स चल रहे होते हैं। तो मैंने कहा सर थॉट्स को मैं कैसे रोक सकता हूँ? कह रहे एकदम नहीं रुकेंगे, लेकिन जब प्रैक्टिस करेंगे ना तो आप अपनी पूरी बॉडी को कंट्रोल कर पाएंगे। मुझे बिलीव नहीं हुआ यार, ये, ये कुछ, ये क्या होता है कि मैं अपने, मैं लेटा हुआ हूँ और मैं कह रहा हूँ कि जो मेरे बिलीफ सिस्टम में जो भी बातें आ रही हैं आने दो आने दो, अब मैं पूरी बॉडी को रिलैक्स कर रहा हूँ, मेरे पैर के पंजे की जो पहली उंगली का नाखून है बिल्कुल वहाँ से शुरू करता हूँ, आपने बहुत अच्छा काम किया, मेरे को सपोर्ट किया पूरे दिन और पूरे दिन मेरी बॉडी रिलैक्स रही, आपने इतना सा चलने में मुझे हेल्प किया, पूरे पंजे एक एक तलवे से लेकर अब आप, मैं आपको कह रहा हूँ आप बिल्कुल रिलैक्स करो और उसको ढीला छोड़ दो और ये सोचो कि वहाँ ब्लड का फ्लो जा ही नहीं रहा और मैं उस पैर को हिलाना चाह रहा हूँ लेकिन वो हिल ही नहीं रहा।
फिर अपने घुटने से लेकर मतलब टखने से लेकर घुटने तक पूरे मसल को थैंक्स करते हुए उसको रिलीव करो और बोलो कि अब आप शट डाउन, जैसे कंप्यूटर को शट डाउन करते हैं। भाई स्क्रीन पे सब कुछ चल रहा है, ऐसा तो है नहीं कि हमने कोई इलेक्ट्रिक स्विच ऑफ किया है तब वो बंद हुआ है। तो हमने एक सॉफ्टवेयर में गए हैं, वहाँ जहाँ स्टार्ट बटन था वहाँ क्लिक किया, शट डाउन आया, वहाँ शट डाउन किया तो वो शट डाउन हो गया।
Exactly
तो मुझे बात थोड़ी थोड़ी समझ में आई, कोरिलेट हुआ। फिर उन्होंने कहा फिर घुटने के बाद आपने पूरी थाइज को, पूरे जो हिप बोन तक जुड़ी हुई है, इसको बोला कि आपने बहुत अच्छा काम किया, पूरे दिन मेरा साथ दिया, आपकी वजह से मैं अच्छे से चल पा रहा हूँ, आप बिल्कुल इसको रिलैक्स करो और अब मैं हिलाना भी चाहूँगा तो नहीं हिलेगा, आप स्लीप मोड में हैं। फिर धीरे धीरे अपने पेट को, स्टमक को, अंदर के ऑर्गन्स को थैंक्स करो। मैं कहा यार ऐसे कैसे होता है, तो हो नहीं रहा था मुझसे शुरुआत में, थोड़ा थोड़ा करने लगा मैं। फिर अपने ऑर्गन्स को रिलैक्स करो, अपनी चेस्ट को रिलैक्स करो, अपने माइंड को, अपने माथे की जो रेखाएं हैं ना, इसको लूज छोड़ दो। हम ज़्यादातर शिकन में रहते हैं, ऐसे परेशानियों में रहते हैं, घिरे रहते हैं। माथे को ढीला छोड़ो, छोड़ते जाओ, छोड़ते जाओ, छोड़ते जाओ। जब ये बिल्कुल ढीला हो जाएगा ना तो रिलैक्स हो जाएगा। अब जिस जिसने जो किया उसके लिए उसका काम, बाकी चीज़ें कल देखेंगे। Now I am going to in deep sleep, take a long breath and sleep down, sleep down. विचार आ रहे हैं, आने दो, चलने दो। सांस देखते रहो अपनी, सांस देखते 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 हाथ ढीले छोड़ दो, एक एक उंगली, शोल्डर, सबको ढीला छोड़ दो, पूरी रीढ़ की हड्डी को रिलैक्स कर दो। आप देखोगे आपको पता ही नहीं चलेगा आप कब नींद में चले गए। मैंने कहा ऐसे नहीं हो सकता। मैंने इसको प्रैक्टिस करना शुरू किया, पहले दिन किया ना तो थोड़ा अजीब सा मुझे लगा। वाइफ भी कह रही क्या कर रहे हो, मैंने कहा यार मैं कुछ प्रैक्टिस कर रहा हूँ। पहले दिन किया, फिर नींद नहीं आई, फिर फ़ोन उठाया मैंने, अपना व्हाट्सएप वगैरह चेक किया। दूसरे दिन प्रैक्टिस किया, तीसरे दिन किया, चौथे दिन किया, पाँचवें दिन, सातवें दिन ना सर मुझे पता ही नहीं चला मैं कब सो गया।
very true.
तो समझ लो मेरे माइंड ने ना वो सॉफ्टवेयर को समझ लिया,
This is called self hypnosis.
Self hypnosis. और जबकि मुझे नॉलेज नहीं थी, मुझे सिर्फ हल्का सा गाइडलाइंस मिला था। फिर क्या हुआ, मेरा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम बीएसएफ के कैंप में हुआ, जैसलमेर बटालियन में। तो वहाँ एक वहाँ के डीजी थे राठी जी, उन्होंने मुझे एक टेक्निक सिखाई जिसमें हम जो आठ घंटे दस घंटे की नींद होती है ना, वो तीन से चार, चार से पाँच घंटे में पूरी कर सकते हैं। और जब मैंने उसको प्रैक्टिस किया तो बिलीव मी कि every day I am out of the bed at four forty, four forty five, four forty five पे मैं उठ जाता हूँ। उसके बाद फिर आप मेरी ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी मॉन्क मोड के सब देख ही रहे हैं। सुबह पाँच बजे से लेके सात आठ बजे तक मैं वर्कआउट करता हूँ, फिर ऑफिस आया, फिर पूरा काम किया, फिर शाम को सेवन ओ क्लॉक जब ऑफिस शट डाउन करते हैं फिर दोबारा मैं जिम जाता हूँ। रात को दस बजे के बाद ग्यारह बारह बजे मैं सोता हूँ और सुबह पाँच बजे उठ जाता हूँ। तो पाँच घंटे में मेरी नींद वैसे ही पूरी होती है जितनी एनर्जेटिक मैं दस घंटे में कर पा रहा था। और प्रैक्टिस करने के बाद अब मुझे लगता है कि मैं इसको चार घंटे भी ले जा सकता हूँ, जबकि साइंस में भी ये कहते हैं कि आठ दस घंटे की नींद तो लेनी चाहिए, है ना। तो शायद ये इनडायरेक्ट वे में मैंने सबकॉन्शियस माइंड में चीज़ों को स्टोर किया है।
Exactly yes.
और ऐसी बिलीफ सिस्टम कि भाई मैं एक इंसिडेंट बताता हूँ। मैं जिम में खड़ा था, इतना मोटा पेट, सैंतालीस इंच की कमर, और मैं सोच रहा हूँ कि सिक्स पैक एब्स होते हैं, जिम में पोस्टर्स लगे होते हैं, तो पोस्टर में मुझे कभी पोस्टर नहीं दिखाई दिया, पोस्टर में मुझे मेरी खुद की फोटो दिखाई दी कि भाई यही चेहरा है, लीन है थोड़ा सा और सिक्स पैक एब्स मसल बने हुए हैं। तो मैं बोल रहा था सबकॉन्शियस माइंड से, मतलब सोच रहा था अंदर, तो मैं कह रहा सिक्स पैक एब्स, तो वो हरियाणा के लड़का खड़ा कहता वो इस मोटे को देखियो सिक्स पैक ऐब की बात कर रहा है। तो मैंने सुन लिया, मैंने कहा भाई क्या बोल रहे हो? कह रहा भाई साहब आप सिक्स पैक ऐब सिक्स ऐब कर रहे हो ना, आपका ये दो इंच भी कम हो जाए साल भर में तो जो आप कहोगे वो दूंगा। मैंने कहा भाई मैं सिक्स पैक एब्स का शूट कराऊंगा, वीडियो शूट एटीन अप्रैल 2018 को। उसने कहा भाई डेट तो ऐसे लिख रखी है जैसे जाके चीज़ खरीदनी हो। मैंने कहा ऐसे ही है, 18 अप्रैल 2018 को सिक्स पैक ऐब शूट कराऊंगा। और वो सबकॉन्शियस माइंड पर काम करते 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 बिलीफ सिस्टम पे सैंतालीस इंच की कमर, छियानवे किलो का वजन, मैं गया 67 के जी वेट और 28 इंचेस वेस्ट साइज और six pack abs. Subconscious mind ने वो फोटो जैसी मेरे माइंड में बनाई थी एग्जैक्ट वैसी ही फोटो जब मैंने फोटो शूट कराया तो मुझे लगा ये तो वही फोटो जो मैंने देखी हुई थी,
एग्जैक्टली।
जबकि मैंने अभी कोई मतलब डीपली स्टडी नहीं किया। बिलीफ सिस्टम को जो मैं थोड़ा बहुत समझता हूँ, मैंने उस पर जब काम किया तो मुझे वही रिजल्ट हासिल हुए जो मैं करना चाहता था। जैसे आज हम काफ़ी सारे बिजनेस के बारे में बात कर रहे थे, तो मैंने बताया आपको कि भाई कैसे मैंने इमेजिन किया कि मैं स्टील इंडस्ट्री बनाऊंगा, मॉडुलर किचन इंडस्ट्री में आऊँगा या कोई भी प्रोडक्ट बनाऊंगा, और धीरे धीरे करते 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 आज स्टूडियो में आप मेरे साथ हैं और शोरूम भी आपने विजिट किया।
जी श्योर, वंडरफुल,
तो मुझे लगता है कि विजुअलाइजेशन काम करता है, हम चीज़ें डिज़ाइन करते हैं। भाई हम जो प्रोडक्ट बनाते हैं उसमें भी तो पहले उसका डिज़ाइन बनाते हैं पेपर पे, फिर थ्री डी बनाते हैं, मॉडल क्लाइंट को दिखाते हैं, वो उसको फाइनल करता है, फिर हम एक्चुअल में प्रोडक्शन करते हैं।
एग्जैक्टली,
जब वो बन जाता है, जब इंस्टॉल करते हैं तो वैसा ही बनता है जैसा हमने थ्री डी बनाया था।
जी बिल्कुल,
तो this is the power of imagination and belief system.
right,
सही कह रहा हूँ सर? आप इसके एक्सपर्ट हैं, लेकिन हम लोग बिजनेस में यूज कर रहे हैं तो शायद मैं बता पा रहा हूँ
बिल्कुल सही कह रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात है। जो भी आप विजुअलाइज करते हैं वही यूनिवर्स आपके साथ आपको देना शुरू करता है।
जी। तो सर युवा साथियों के लिए मेरा एक प्रश्न है, कई बार वो मनी को लेकर या बिजनेस को लेकर जब स्टार्टअप में होते हैं ना, तो उनके बिलीव में क्वेश्चन चल रहे होते हैं कि मैं सक्सेसफुल होऊंगा या नहीं होऊंगा। तो उनको कैसे बिलीव डेवलप करना है कि मेरे पास पैसा आएगा, मेरे पास क्लाइंट्स आएंगे, मेरे पास सेल्स आएगी, मैं सेल्स का वॉल्यूम बढ़ाऊंगा, अच्छा प्रॉफिट कमाऊंगा, बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाऊंगा। कैसे वो मैनिफेस्ट करें और कैसे इसकी प्रैक्टिस करें?
देखिए, मैनिफेस्ट वर्ड जो है एक सिर्फ ऑडियो वर्ड नहीं है, इसकी एक प्रोसेस है। आपको जो भी अ, पाना है, जो भी बनना है, जैसा आपने कहा है कि मैं 18 अप्रैल 2018 को ऐसा दिखूंगा, तो आपने क्या किया, आपने फ्यूचर इवेंट को क्रिएट कर दिया अपने माइंड के लिए।
जी। जी। जी।
जब भी याद रखिएगा, जब भी कोई भी जर्नी, जो भी कोई भी जर्नी स्मूथ होती है, वो उन लोगों के लिए होती है जिसका फ्यूचर यू क्लियर होता है, फ्यूचर डेस्टिनेशन क्लियर होता है।
जी। हम्म।
आप गाड़ी यहाँ से निकालें और दौड़ानी शुरू कर दें, हाईवे खाली पड़ा है, आप घंटा दो घंटा एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन फिर माइंड पूछेगा मैं जा कहाँ रहा हूँ।
हम्म।
लेकिन आप अगर डेस्टिनेशन आपको क्लियर है और उस डेस्टिनेशन पर जाने के लिए आपके पास इनफ रीजंस हैं, तो भले ही थोड़ा सा हाईवे भी आपका तंग है तो भी आप एंजॉय करेंगे बिकॉज आप अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
जब हम किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो पहला काम ये करें आप सब लोग कि आप फ्यूचर यू को पूरी तरह से तैयार करें।
ओके, मतलब हम क्या चाहते हैं
क्या चाहते हैं, क्यों चाहते हैं, कैसा चाहते हैं, कैसा दिखेगा, वो विजुअल्स, वो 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 चलना, वो कपड़े, वो ड्रेस, वो ज्वेलरी, वो वो आपके एक्सेसरीज, वहाँ पर किन लोगों की तालियां आप सुनना चाहते हैं, कौन लोग आपको साइन अप कर रहे होंगे अपने असाइनमेंट के लिए, किस तरह की वहाँ पर आपकी फीलिंग होनी चाहिए, किस तरह का आपका लुक होना चाहिए, और वो समय भी आप उसे एक माइलस्टोन की तरह देख लेना शुरू कर दें तो आप समझ लीजिएगा क्वांटम फिजिक्स के अनुसार you are creating that event and that you are you will not reach that event, that event will attract you.
और वो कैसा दिखेगा। जी। जी। हम्म, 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 हम्म। Okay,
वो इवेंट ही आपको अट्रैक्ट कर लेगी। आपने नहीं किया 2018 18 अप्रैल को मैनिफेस्ट, रादर उस इवेंट ने आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया।
अट्रैक्ट किया और फिर वैसे लोग मिलते जाएंगे, वैसे ही साथ बनता जाएगा।
मैं हमेशा
जैसे सर एक एक बताता हूँ, हमने गाड़ी खरीदी ऑडी ए सिक्स, जब तक मेरे पास ऑडी ए सिक्स नहीं थी तब तक मुझे रोड पे दिखाई नहीं देती जनरली।
बिकॉज
जब हमने फैमिली में डिसाइड किया ना कि ऑडी ए सिक्स लेनी है, तो बिलीव मी कि हम रोड पे जा रहे हैं, डैडी वो देखो व्हाइट कलर की ऑडी ए सिक्स कैसी लग रही है।
सब दिखाई देने लगे,
मैंने कहा व्हाइट कलर की नहीं अच्छी लग रही। थोड़ी देर बाद में दूसरी दिख गई कि देखो डैडी ऑडी, मैंने कहा नहीं ये ए फोर है, और देखी तो ए सिक्स, हाँ ये ब्लू, ये ब्लैक, ये अच्छी लग रही है यार, ब्लैक लेंगे या डार्क कलर लेंगे। एक देखी हमने ब्राउन कलर, नहीं नहीं ब्राउन नहीं लेंगे। तो हमने एग्जैक्ट पिक्चर फीड कर ली कि भाई हमें ऑडी लेनी है, ए सिक्स लेनी है और मून ब्लू कलर पसंद आया। Exact after few months we got it.
वही आई। राइट, बिल्कुल यही तो है, यही तो मैं आपसे कह रहा था कि जैसे ही आप कोई भी पिक्चर को, किसी भी इवेंट को आप अपने माइंड में डालते हैं, नाउ द यूनिवर्स सेज, जो अगर आप मोनिस्टिक थ्योरी को पढ़ेंगे, अद्वैत सिद्धांत भी यही कहता है कि जैसे ही आप किसी भी इवेंट को क्रिएट कर लेंगे, नाउ आपके 80 बिलियन न्यूरॉन के अंदर जो प्रोग्रामिंग है वो इस चारों तरफ की जो यूनिवर्सल एनर्जी है, जिसको हम मिरेकल सबस्टांस कहते हैं, इसके साथ कम्युनिकेट करना शुरू कर देगी।
जी।
जब आपको वो ऑडी दिखाई दे रही है, इसको हम सिंक्रोनिसिटी कहते हैं, यानी कि वो इवेंट जो अब आपने पूरी कर ली है, उस इवेंट के रेफरेंसेस आपको पकड़ना शुरू कर दिया।
हम्म। जी।
यानी कि आपने अपने रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम जो आपके माइंड में होता है, ये एक पर्टिकुलर लोकेशन और एक पार्ट है वो, जैसे ही आप अपने फोकस को स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपका रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम जो है वो आपको उन्हीं चीज़ों पर फोकस करता है।
जी।
आपको लोग सभी मिलेंगे पर आप सब लोगों से रिलेट नहीं करेंगे।
हम्म।
आपकी लाइफ में और बहुत इवेंट आएंगे पर आप उनके साथ नहीं जुड़ पाएंगे। आप उन इवेंट या उन लोगों के साथ ही जुड़ेंगे जो आपको उस फ्यूचर यू तक या फ्यूचर इवेंट तक ले जाएं।
ग्रेट, ग्रेट, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर।
हम लोग क्योंकि बनिए हैं तो हमारे पास ज़्यादातर लाला लोग सारे हमारे इर्द गिर्द रहते हैं, हमारे बिजनेसेस में भी सब बनिए व्यापारी जो हैं लाला हैं, सामाजिक संस्थाओं में मिलते हैं तो सब लाला जी लोग हैं। तो पहले सर्कल में वही सारे लोग थे, मतलब अगर मैं याद करूं बीस पचास एक नोन पर्सनस का, तो सब मोटे हट्टे कट्टे बनिए ही दिखाई देते थे, या लाला लोग थे, या उसी फिजिक के लोग, बिजनेस माइंडसेट के लोग। जब मैंने ट्रांसफॉर्मेशन किया तो धीरे धीरे मेरा सर्कल चेंज होने लगा।
हम्म।
डाइट करने वाले लोग, बॉडी बिल्डिंग करने वाले लोग, योगा, जुम्बा, एरोबिक, इस एक्टिविटी के लिए मार्शल आर्ट वाले लोग, तो उस तरह के लोग आज मेरे लिंक में कम से कम पचास हज़ार तो बॉडी बिल्डर हैं, अच्छे डाइटिशियन हैं, अच्छे ट्रांसफॉर्मेशनल एक्सपर्ट हैं। क्यों? क्योंकि उसी तरह का मैनिफेस्ट किया, उसी रास्ते पर हम चलने लगे और वही लोग मिलने लगे और वही लोग अट्रैक्ट करने लगे। सेमिनार्स में तो भाई हज़ारों की भीड़ आती है कि एक सेमिनार में दो दो हज़ार तक लोग होते हैं, लेकिन उनमें से कौन से लोगों को हम चूज़ करेंगे जो हमारे फ्यूचर गोल को अचीव करने के लिए हेल्प करेंगे, और धीरे धीरे सर्कल बनता चला जाएगा।
जी, इसी को हम कोलैप्सिंग द वेव कहते हैं क्वांटम फिजिक्स में तो।
ओके।
यानी कि जो भी आप, एक एक बहुत बड़ी कहावत है कि every time you observe you create a reality.
जी। हम्म।
इसका मीनिंग ये है कि जैसे ही आप किसी भी चीज़ को अपनी इमेजिनेशन में एक खूबसूरत इंटेंसिटी के साथ क्रिएट करते हैं, इमीडिएटली उस इवेंट को आप क्रिएट कर चुके होते हैं थोड़ा फ्यूचर में।
जी। ओके।
बस यही इसका कॉन्सेप्ट है। इसी के ऊपर 2022 का इवन नोबेल प्राइज़ मिला है कि कैसे आप अपने माइंड से किसी भी रियलिटी को क्रिएट कर सकते हैं।
ग्रेट।
बस उसमें इतना सा होना चाहिए कि उसमें आपका एक विचार, एक गोल, एक लक्ष्य होना चाहिए और उस लक्ष्य के पीछे एक तीव्रता होनी चाहिए कि मुझे ये क्यों चाहिए।
जी। पुश होना चाहिए बिल्कुल। हम्म।
अगर वो तीव्रता नहीं है तो फिर आपका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा।
हम्म।
वो तीव्रता बहुत ही इमोशनल संवेदनाओं से भरी होनी चाहिए कि ये तो मुझे बनना है, ये तो मुझे करना है, ये तो मुझे चाहिए।
जी।
और जैसे ही आप इस इंटेंसिटी को रखते हैं तो immediately universe starts playing a game कि वो एक षड्यंत्र करता है आपके साथ पॉजिटिव कि चलो तुमने इतना माना है और इस इंटेंसिटी के साथ मांगा है तो ये रहा तैयार, ले लो इस गिफ्ट को।
जी। सर एक चीज़ और मैं कहता हूँ, जो बिलीफ सिस्टम है ना, इसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल होता है। आज ज़रूरी नहीं कि सारे युवा साथी देख रहे हैं, कुछ इस उम्र के लोग भी देख रहे हैं जिनके बहुत सारे उनके बच्चे भी हैं। तो अपने बच्चों को आप जैसा ट्रेन करेंगे ना वैसा उनका बिलीफ सिस्टम बनेगा, ऐसा मैं मानता हूँ। जब हम छोटे थे ना सर, तो कई बार पढ़ रहे होते थे तो पढ़ने पढ़ते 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 गेम खेलने लग जाते थे, कुछ करने लग जाते थे। तो अपने फादर से कहते रहे पापा अभी ना मन नहीं लग रहा पढ़ने में।
हम्म।
तो पापा कहते रहे कि मन लगाओगे तो लगेगा। हम कहते पापा मन कैसे लगेगा पढ़ने में, मेरा भी मन नहीं कर रहा पढ़ने का। कह रहे आओ तो कोई एक चीज़ दिखाता हूँ। तो हमारे यहाँ ना एक रेडियो था सर, लकड़ी का इतना बड़ा पुराना वाला रेडियो था।
हम्म।
मैं मतलब एटीज़ की बात कर रहा हूँ, मैं नाइन्टीज़ की बात, एटी नाइन्टीज़ की बात कर रहा हूँ। तो वो रेडियो कहते रहे देखो अभी हमने रेडियो को ऑन करा, इसमें क्या आवाज़ आ रही है, उसमें आ रही घर सी ऐसे करके सिग्नल आ रहा है। फिर वो उसको ट्यून करते थे। विविध भारती की विज्ञापन प्रसारण सेवा का यह दिल्ली केंद्र है, समय है नौ बजकर बारह मिनट और पच्चीस सेकंड।
हम्म।
कह रहे अब क्या आ रहा है, अब विविध भारती आ रहा है। फिर उन्होंने चेंज किया, फिर आया समाचार, आज के मुख्य समाचार।
हम्म।
तो समाचार उन्होंने कहा देखो बेटा इस यूनिवर्स में ना सारी चीज़ चल रही है, अलग अलग वेव चल रही हैं, अलग अलग तरंगे हैं, मतलब समाचार भी ऐसे बह रहा है, चित्रहार भी चल रहा है, विविध भारती भी चल रहा है, पर तुम्हें कुछ दिख रहा है? तो हम कहते रहे नहीं पापा हमें तो कुछ नहीं दिख रहा। कि ये एक मशीन है, इस मशीन को हम जिस पे ट्यून करेंगे, इसकी फ्रीक्वेंसी जिससे मैच करेंगे, ये उसको पकड़ लेगा, फिर उसकी बात आपको समझ में आ जाएगी।
एग्जैक्टली।
तो हमने इसकी फिर प्रैक्टिस कर लेंगे। हमने कहा फिर पढ़ाई कैसे करें? उन्होंने कहा कि देखो कि हमारी क्लास का जो टॉप बच्चा है ना, वो इस समय क्या कर रहा है, कि वो अपने ट्यूशन पढ़ रहा होगा, अपने नोट्स बना रहा होगा, वो ये कर रहा होगा। तो जब वो पढ़ रहा होगा तो वो कौन सा चैप्टर पढ़ रहा होगा जो कल क्लास में पढ़ाया था, जो कल क्लास में चैप्टर पढ़ाया था उसमें क्या क्या वो कर रहा होगा, उसके पहले प्रश्न का आंसर लिख रहा होगा।
हम्म।
तो अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें भी उसके पहले प्रश्न का आंसर लिखना है। बिलीव मी कि हम छोटे थे ना, तो वो जो पेरेंट्स हमें बताते थे, हमारे फादर, उन चीज़ों पर विश्वास करते करते हम वैसे ही करने लगते थे।
एग्जैक्टली।
मैं ना अपनी क्लास में एवरेज स्टूडेंट था, मतलब बिलो एवरेज। हमारी क्लास में चालीस बयालीस बच्चे थे, तो मेरा नंबर आता था बीसवां, बाईसवां, चौबीसवां नंबर आता था। मैं कभी फर्स्ट नहीं आया, फर्स्ट टू नाइन्थ क्लास तक। तो टेंथ क्लास में मुझे एक टीचर मिले सर, मैथमेटिक्स के टीचर थे, कोचिंग सेंटर था उनका, बहुत अच्छे टीचर थे, ऑल सब्जेक्ट पढ़ाते थे, पर स्पेशलाइज वो मैथ्स के थे। तो वो ना मुझसे एक बात कहते थे कि तू किस चीज़ में कमज़ोर है? मैंने कहा सर मैथ्स में कमज़ोर हूँ। कह रहे मैथ का तो मैं एक्सपर्ट बना दूंगा। मैं सर हिंदी मेरे को ठीक से लिखनी नहीं आती, बाकी सब्जेक्ट्स हैं, साइंस है, मेरे को समझ में नहीं आती। तो उन्होंने पता है क्या किया सर, मुझे ट्यूशन में रख लिया, मुझे ट्यूशन में रख लिया। तो मेरा काम था स्कूल गए, स्कूल से सीधा ट्यूशन पहुंच गए। उन्होंने कहा, उनके पास चार चार बैच होते थे, एक सब्जेक्ट के चार बैच हैं। तो उन्होंने कहा तुझे कुछ ना पढ़ना है, ना समझना है, ना दिमाग लगाना है, ना उस पर मेहनत करनी है। मैथ्स के पहले चैप्टर की चार क्लास है, चारों में बैठना है। तो मेरा नियम यही हो गया था कि हर चैप्टर की चार बार मेरी क्लास होती है रिपीटेशन में। और मैं अपनी क्लास में थर्ड आया था, फर्स्ट सेकंड थर्ड, आप थर्ड बोलेंगे तो बड़ा बुरा मानेंगे। उस टाइम पे मतलब ninety, ninety five, ninety four, ninety six के टाइम पर थर्ड का मतलब है क्लास में थर्ड रैंक, और परसेंटेज का मतलब है sixty two percent.
हम्म Yes.
And आज के बच्चों को बोल रहे हैं सिक्सटी टू परसेंट, क्योंकि डैडी सिक्सटी टू परसेंट तो बहुत शर्म की बात है।
State board.
आज कंपटीशन है नाइन्टी नाइन और हंड्रेड के बीच में, और उस टाइम पे सिक्सटी सिक्स जब परसेंट आए तो प्रिंसिपल ने स्पेशल अपने रूम में बुलाया और मुझे एक दस रुपये का नोट गिफ्ट किया कि ये आप अभी दे रहा हूँ तुझे, लेकिन कल असेंबली में दूंगा।
Yes. Yes.
असेंबली में स्टेज पे बुला के दस रुपए का नोट गिफ्ट दिया कि इस बच्चे ने हमारे स्कूल का नाम रोशन किया और छियासठ परसेंट नंबर आए हैं।
राइट.
तो और मैथ्स में आए थे मेरे एटी सिक्स, उस टाइम के टॉप हाईएस्ट, जिस समय पचपन साठ नंबर आते नहीं थे।
Right, right.
सोशल स्टडी में कम थे क्योंकि भूगोल और सामाजिक शास्त्र मेरे को पढ़ने में मजा नहीं आता था।
Hmm.
तो वहां से मेरा बिलीफ सिस्टम चेंज हुआ कि आप एवरेज भी हो ना तो भी आप आगे निकल सकते हो।
Yes, very.
फिर इलेवेंथ में मैंने कॉमर्स लिया, मुझे बहुत अच्छे टीचर मिले। ट्वेल्थ में मैंने कॉमर्स लिया, कॉमर्स में था ही मैं, तो ट्वेल्थ में मैंने टॉप किया। फिर कॉलेज में गया तो ट्यूशन सेंटर खोल लिया। तो अब मुझे अपने आप को तो प्रूव करना ही है पढ़ाने में, प्लस अच्छा पढ़ेंगे तो अच्छा पढ़ा पाएंगे। कमाने के लिए मैंने पढ़ना शुरू किया, कि अच्छे मार्क्स में चैप्टर समझ लूँगा, अच्छे मार्क्स लेके आऊँगा तभी तो अच्छा पढ़ा पाऊँगा। तो अच्छा कमाने के लिए मैंने अच्छा पढ़ा, अच्छा पढ़ने के लिए मुझे एक ट्रिगर मिला क्योंकि बच्चों को पढ़ाना है, तो वो लाइफ ऐसे बदलती चली गई। तो मैं बिलीफ सिस्टम के बारे में बता रहा था कि जैसा हम मैनिफेस्ट करते हैं या कोई हमें गाइड करता है, भाई कोच भी तो कहता है जब हम जिम में पुशअप लगाते हैं या हमने बेंच प्रेस लगाए हैं, हमने हम दस हो गए, हमसे उठ नहीं रहा होगा, come on yes one more, तो कर दिया ग्यारह, सर अब नहीं होगा, एक और होगा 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 होगा, मैंने हेल्प लगा रखी है, उसने हेल्प लगा दी, मैंने कहा ये लो सर बारह, करे एक और, ये लो सर तेरह, आप हेल्प लगाए जाओ, तो वापस रखा। उसने कहा हेल्प मैंने सिर्फ दसवें पर हाथ रखा था, मेरा हाथ रॉड पे टच भी नहीं था, आपने तेरह रिपीटेशन लगा लिए।
Right right because you believed के हेल्प मिल रही।
यू बिलीव्ड की हेल्प मिल रही है कि मेरी अगर अगर मैं अटक जाऊंगा तो वो हेल्प कर देगा। तो ऐसे करके बिलीफ सिस्टम मेरा स्ट्रांग होता चला गया।
वेरी
अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया, मेरा एक मॉन्क मोड चल रहा है sir, triple one days transformational series, जो मैंने कैलकुलेट करके इस डेट को शुरू की कि मेरे एक सौ ग्यारह दिन इकतीस दिसंबर को पूरे हों, और एक सौ ग्यारह दिन जो इकतीस दिसंबर को पूरे होंगे मैं फुल्ली ट्रांसफॉर्म हो चुका हूँ।
अच्छा।
आज मैंने थर्टी सिक्स का सूट पहना है, पिछला वीडियो आप देख सकते हैं, पिछला <laughs> वीडियो जो आ, आ, हमारे स्पेशल गेस्ट के साथ था उसमें थर्टी एट का सूट है, और उससे पिछले वाले वीडियो में आपको थर्टी फोर्टी का सूट मिलेगा। तो फोर्टी से थर्टी सिक्स सूट में हूँ। बिलीफ सिस्टम काम करता है, बशर्ते आप उस पर हृदय की गहराइयों से विश्वास करें। मैं तो हमेशा कहता हूँ सर, समयबद्धता के साथ यदि लक्ष्य बनाएंगे तो वो हासिल जरूर होंगे, क्योंकि आप उसको हासिल करने के लिए वही प्रयास करेंगे जो आपको करना है। इस बात को ऐसे समझ लो, मूवी शुरू होनी है तीन बजे, आपको पता है कि ढाई बजे निकलूंगा, तीन बजे पहुंच जाऊंगा। आप निकलने में दो पैंतीस हो गए, तो अब आप क्या करेंगे? आप तीन पे नहीं पहुंचेंगे, आप स्पीड अपनी बढ़ा देंगे।
हम्म।
तो जब आपकी डेस्टिनेशन की डेट एंड टाइम डिसाइडेड होता है तो फिर आपको पता होता है कि यहाँ तक पहुंचने में कितनी गति लगेगी, कितनी गति मुझे बढ़ानी पड़ेगी, कितना कम करना पड़ेगा, कितना मैं रिलैक्स कर सकता हूँ। सवा दो बजे निकल गए तो पता है कि भाई पैंतालीस मिनट है, तीस मिनट का रास्ता है, तो धीरे धीरे चलाएंगे मजे लेते हुए, है ना। तो मेरा तो ये कहना है कि आप मूवी से कैलकुलेट करो कि मूवी कितने बजे पहुंचनी है, उसमें पहुंचने में कितना समय लगेगा, उस हिसाब से आपकी स्पीड क्या होनी चाहिए। ये ऐसे मैं लक्ष्य बनाता हूँ।
ग्रेट।
और एक और मेरी लाइफ का फंडा है सर, जो लक्ष्य मुझे मुश्किल लगता है, कई बार ऐसा नहीं है कि भाई हर एक लक्ष्य आसान हो जाएगा, मुझे कोई भी लक्ष्य मुश्किल लगता है ना, तो उस लक्ष्य को मैं पहले ही अनाउंस कर देता हूँ कि भाई मैं ये करने जा रहा हूँ। और सबसे ज़्यादा उन लोगों को जो मुझे क्रिटिसाइज करते हैं कि मैं अब ये करने जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि ये वो लोग अगर नहीं हुआ तो मेरी जान खा जाएंगे। मेरे वो दोस्त जो मेरे किसी भी लक्ष्य पर खुश होते हैं लेकिन सामने तो मजे लेते हैं, अबे भाई तुझसे कहाँ होगा, अरे ऐसे कैसे होगा, तो उनको मैं ज़रूर बताता हूँ कि भाई ये लक्ष्य है, triple one days series six pack abs का शूट करेंगे दोबारा, कब? इकतीस दिसंबर को।
तो ताकि मुझे लगे हमेशा कि वो मुझसे सबसे ज़्यादा मिलते हैं, मुझसे मिलें और ना अचीव कर पाऊँ तो बोले बस भाई हवा निकल गई, बस भाई फेल। तो वो मैं ना सुनूं, इसीलिए मैं वो उनको अनाउंस कर देता हूँ जो मेरे को, जो लक्ष्य मुझे मुश्किल लगता है मैं हर उस व्यक्ति को बताता हूँ, ताकि वो मुझे ट्रिगर करे कि हाँ भाई क्या हुआ, हुआ या नहीं, वो मुझे बेइज्जत करे कि वह तेरे से ये भी नहीं हो पाया।
हम्म
तो ये तो मेरा फंडामेंटल, मेरा सीक्रेट है। मैं हमेशा इसी तरह से अपने लक्ष्यों को लोगों को बता के चलता हूँ ताकि उसको हासिल ना कर पाऊँ तो मुझे क्रिटिसाइज़ करें, और कर लूँ तो मुझे अप्रिशिएट करें।
ग्रेट, वंडरफुल।
सर एक प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है, ये ज़्यादातर ज़्यादातर अगर देखा जाए तो 100 में से 90% लोगों के जीवन में वो घटित होता है। हम लोग चाइल्डहुड में हमारे साथ कुछ चाइल्ड अब्यूज़ हो जाते हैं या कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जो हमारे माइंड में ना डार्क सर्कल के रूप में रहती हैं, एक डार्क पाथ के रूप में रहती हैं, डार्क स्टोरेज के रूप में रहती हैं, और यहाँ तक कि वो हम खुद भी किसी से शेयर नहीं करते हैं। ना हमने कभी मदर को बताया, ना फादर को बताया, ब्रदर को, सिस्टर को, किसी फ्रेंड को, किसी को नहीं बताया। काफ़ी सारे आज भी मैं मतलब अब मैं इस एज पर हूँ तो मेरे को पता है कि इस एज के बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके साथ बचपन में कोई चाइल्ड अब्यूज़ हो गया होगा, कोई ऐसी गलत घटना हो गई होगी, तो उससे उनका माइंड ना स्ट्रांग नहीं बन पाता है। वो कोई भी चीज़ करते हैं तो वो चीज़ें रिकॉल होती हैं। इस तरह की घटना, जैसे आप अच्छे बेटर जज हैं इसके, क्योंकि आपके पास तो काफ़ी कॉल्स इस तरह के भी आते हैं कि भाई मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं कैसे उससे कम ओवरकम करूं। तो कई बार अगर ऐसी घटना किसी के साथ हो गई है तो उस तरह की घटना से उसके जीवन पर जो प्रभाव पड़ रहा है, उस घटना को अपने माइंड से कैसे हटाए और कैसे उस प्रभाव को ख़त्म करते हुए लाइफ को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाए।
हाँ बिल्कुल अमित जी, ये आपने सही कहा है कि, और वैसे भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जितना भी हमारी जो पहचान वर्ड है, आइडेंटिटी, जो भी हमारी आइडेंटिटी बनती है वो दो शब्दों से बनती है।
जी। जी।
एक है इड और एक है एंटिटी। एंटिटी मीन्स यूनिट, मैं और आप एक यूनिट की तरह बैठे हैं, ये एंटिटी है।
हम्म। जी।
लेकिन इससे पहले जो इड है, आईडी, याद रखिएगा उसका मीनिंग ही चाइल्डहुड होता है।
ओके।
हमारी अधिकांश जो आई मीन आइडेंटिटी बन जाती है वो हमारी बचपन में बन जाती है, और वो भी नौ या दस साल तक हमारी आइडेंटिटी कंप्लीट हो जाती है कि अब हम क्या बनेंगे, कैसे जिएंगे।
हम्म।
यहाँ पर अगर किसी के पास कोई भी अब्यूज़ या कोई फिजिकल मोलेस्टेशन, इमोशनल मोलेस्टेशन, कोई इंसल्ट पड़ी हुई है, या उसे लगता है कि मैं यहाँ अकेला हूँ या life is not good for me, तो ये पूरी लाइफ उसकी लाइफ दिखाई देती है। वो अपने डिप्रेशन को जल्दी जल्दी कैच करते हैं, कई बार सुसाइडल टेंड।
क्या सर कोई कोई ऐसा एग्जाम्पल है जिसको हम एग्जाम्पल के रूप में से बताएं तो हम समझ पाएं कि भाई क्या चीज़ है, कैसे रिकॉल करना है?
हाँ,
आप शायद एक गर्ल के बारे में बता रहे थे कि उसके
यस, मैं आपको बता रहा हूँ, ये तो बड़ी चीज़ है कि बहुत सारे लोगों को आप देखेंगे कि कई बार गर्ल ही नहीं है, इवन मेल्स के साथ भी आप पाएंगे उनके पास चाइल्ड अब्यूज़ पड़ा हुआ है। तो जब भी आप किसी आदमी को पाते हैं चाइल्ड अब्यूज़ के लिए, तो हम एक एक्सरसाइज कराते हैं, उसका मीनिंग होता है लिबरेट दैट चाइल्ड, यानी कि हम उस बच्चे को लिबरेट करके ला रहे हैं जो फंसा हुआ है।
जी। हम्म।
अगर आप में से कोई भी आदमी इस इस तरह की मेमोरी के साथ पीड़ित है या फिर आप चाहते हैं कि ये किसी तक पहुंचे तो आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक बहुत ही खूबसूरत एनएलपी की टेक्निक के स्टेप्स आपको बता रहा हूँ।
जी।
पहला स्टेप है कि जब भी किसी भी आदमी के पास मेमोरी होगी, उसके पास एक चाइल्डहुड उसे अलग दिखाई दे रहा है और मैं अलग दिखाई दे रहा हूँ कि मैं वहाँ पर फंसा हुआ हूँ और वो बच्चा फंसा हुआ है जिसके साथ कुछ हो रहा है।
कोई इंसिडेंट होगा इस तरह का, गलत इंसिडेंट उसके साथ हुआ।
वहाँ पर उसे आवाज़ें भी सुनाई देती हैं, चिल्लाहट भी सुनाई देती है, गुस्सा भी रहता है उसके पास। तो अब पहला स्टेप ये है कि आप इमेजिन करें कि आप यहाँ पर बैठे हुए हैं और आपका चाइल्डहुड की जो इमेज है वो कहीं पीछे है, कहीं लेफ्ट में है। पहला स्टेप ख़त्म हो गया। दूसरे स्टेप में आप इमेजिन करें कि आप लंबा सांस लेते हुए आप इस समय ब्लेस्ड फील करें। आप इमेजिन करें कि यूनिवर्स ने आपको बहुत सारी विजडम दी है, बहुत सारा कॉन्फिडेंस दिया है, बहुत सारी ब्लेसिंग्स दी है। लंबा सांस करते हुए अब आप इमेजिन करें दूर से कि वो बच्चा अलग है और तुम अलग हो और आज आपको एक, एक असाइनमेंट मिला है कि उस बच्चे को आपको कुछ कहना है और वो ये कहना है कि आप उसको सांत्वना दें या उसको मोटिवेशन दें, उसको अभी आप एक मैसेज लिखें। वो मैसेज इमेजिन करो कि क्या लिखेंगे। मान लेते हैं आपको ये मैसेज लिखना है कि उस बच्चे के साथ एब्यूज़ हुआ है, तो लिखें कि देखिए कि ये जो भी हुआ है वह एकमात्र आपके लिए लर्निंग थी। याद रखिएगा, कोई भी घटना हमारे साथ आती है वह पेन देने के लिए नहीं आती, वो हमें बेसिकली या तो रिवार्ड देती है या लर्निंग देती है। तो आप उसे लर्निंग का फ्रेम देकर उस बच्चे को दूर से समझाएं और इमेजिन करें कि आपकी जो पॉजिटिव फीलिंग्स हैं, पॉजिटिव मैसेज है उस बच्चे तक जा रहे हैं और वो बच्चा धीरे धीरे लिबरेट कर रहा है, यानी कि उसके चेहरे के भाव को बदलते हुए देखें। इसमें आपको पाँच से सात मिनट लगेंगे। फिर उसको इमेजिन करें कि आप अपनी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, आप उसको एक फीलिंग दे रहे हैं, एक कलर दे रहे हैं और धीरे धीरे इमेजिन करें कि अब वो बच्चा धीरे धीरे आपकी बात सुन रहा है। जैसे ही सुन रहा है, अब आप इमेजिन करें कि अब यहाँ से चलकर आप उस बच्चे तक जा रहे हैं इमेजिनेशन में, ये अगला स्टेप होगा। और उस बच्चे को कहें कि आप उस बच्चे का फ्यूचर बिल्कुल आगे सेफ है, ठीक है, जो आपका फ्यूचर है निश्चित रूप से। और अब आप उस बच्चे के साथ कुछ देर तक इमोशनली बाइंड आई मीन रहें और इमेजिन करें कि आप उस बच्चे का चेहरा सहला रहे हैं, कंधे सहला रहे हैं, जो उसके साथ हुआ है उसे एक फादर की तरह, एक मदर की तरह समझा रहे हैं। It is your child you. और जो यू चाइल्ड है उसको आप समझाते हुए कहें कि अब आप जो भी इवेंट आई है, जो लोग उन जिन्होंने सफ़र किया, आई मीन पीड़ित भाव रखा है आपके लिए या आपको पीड़ित बनाया है, उनको फॉरगिव करवाएं। और उस बच्चे को इमेजिन करें कि उसके पास स्पेशल विजडम आ रही है कि वो लिबरेट कर रहा है अपनी जगह से और लिबरेट करके वो मान रहा है आपकी बात कि हाँ मेरे लिए लर्निंग है और ये भी यूनिक भी नहीं है, ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है, ये लाइफ ऐसी चलती है। और अब आप इमेजिन करें कि उस बच्चे को वहाँ से हाथ पकड़कर, उंगली पकड़कर आप एक खूबसूरत ड्रेस में, एक खूबसूरत म्यूजिक के साथ आगे बढ़ाते ला रहे हैं।
जी।
और धीरे धीरे इमेजिन करें वो बच्चा बढ़ता हुआ आपके वर्तमान में, प्रेजेंट में आ गया है, अब आपके सामने खड़ा है, वो पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म्ड है। अब आप इमेजिन करें ऐसे करते हुए कि आप उसको इंटीग्रेट कर रहे हैं नई सेल्फ इमेज को।
हम्म।
इसे तीन या चार बार करते ही आपकी फीलिंग बदल जाएगी। वो बच्चा वहाँ रुका पड़ा है आपके सबकॉन्शियस में, वहाँ से वो लिबरेट होकर वर्तमान में एक ट्रांसफॉर्म्ड सेल्फ के अंदर अपनी जगह बना लेगा आपके माइंड के लिए और आपका पेन वहाँ से समाप्त हो जाएगा। पहली बार आपको फॉरगिवनेस करने का आनंद आएगा।
ओके, ग्रेट। अभी देखो जैसे आप बता रहे थे ना, तो मुझे कैसी फीलिंग आ रही थी कि वो बच्चा है वो आ रहा है। हालांकि मेरे साथ मेरे लाइफ में कभी चाइल्ड अब्यूज़ नहीं हुआ सर, हज़ारों लाखों ऐसे लोगों के साथ नहीं हुआ होगा और करोड़ों लोग होंगे जिनके साथ हुआ होगा, लेकिन फिर भी मैं फीलिंग देख पा रहा हूँ कि वो एक बच्चा कहीं बैठा हुआ है, जैसे किसी गरीब बच्चे को देख लिया, भुखमरी में बैठा है, नहाया नहीं है, धोया नहीं है, गंदा हो रहा है, तो उसको पहले साफ किया, उसको नहलाया धुलाया, उसको अच्छे कपड़े पहनाए, उसको बुलाया, उसको खाने की अच्छी चीज़ दी।
जी, हुआ भी है। हाँ, यस, वेरी ट्रू, यस, exactly, गिफ्ट दी, हंसाया,
इतना तो हम करते ही हैं ना कि बच्चे को कुछ दिया, वो खुश हुआ, और फिर बच्चे ने वो डाइट खाना शुरू किया, थोड़े दिन बाद में वो बच्चा हष्ट पुष्ट हो गया, और उसके बाद में वो बच्चा अच्छे स्कूल में एडमिशन ले लिया और वो ब्लेसफुल हो गया।
राइट राइट राइट। तो this way you can liberate your self image. आप अपनी सेल्फ इमेज को वहां से स्वतंत्र करिए जो फंसी पड़ी है।
जी। एक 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 सेल्फ इमेज से सर एक और क्वेश्चन मेरे सामने आया, माइंड में मेरे आया कि कई बार क्या होता है, कुछ युवा साथी ना सर डिप्रेस हो जाते हैं कि यार मैं कुछ नहीं कर सकता, मुझे ये तो आता नहीं है, मैं ये नहीं कर पाऊँगा, मेरी पर्सनैलिटी अच्छी नहीं है, मेरा कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है, या मेरे मतलब पेरेंटल बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, फाइनेंशियल पावर अच्छी नहीं है, मैं क्या कर पाऊँगा, मुझे तो ये चीज़ें आती नहीं है। तो उन लोगों को कैसे हम ये बताएं कि वो मैनिफेस्ट करें कि यस नहीं आती, past जो भी है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वर्तमान में आप कहाँ हो इस बात से फ़र्क पड़ता है, और भविष्य में आप कहाँ जाना चाहते हो ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो कैसे वो अपने माइंड को तैयार करे कि यस मैं इस यूनिवर्स पे अगर आया हूँ तो मेरे अंदर अद्वितीय शक्ति है। क्योंकि एक मूवी में मैंने कहते हुए सुना था, बड़ा बढ़िया डायलॉग था कि अगर आप हर काम बहुत बढ़िया नहीं कर सकते ना, तो कोई ना कोई एक काम ऐसा जरूर है जो आप बहुत बढ़िया कर सकते हैं, आपको केवल वही पहचानना है। तो कैसे एक व्यक्ति अपनी सेल्फ इमेज को इम्प्रूव करे और नेक्स्ट लेवल जाने के लिए
ये बहुत बड़ा टॉपिक है अमित जी, और ये कहा जाता है कि हम आठ साल की उम्र तक 99% लोग अपनी सेल्फ इमेज को खो देते हैं और उनको गलत रेफरेंस दिया जाता है।
कैरी ऑन करे? ओके।
मान लेते हैं मैंने लिख दिया three plus three equal to seven, तो मेरी एक आइडेंटिटी बना दी जाएगी कि यू आर स्टूपिड। ये नहीं कहेंगे कि नहीं you are intelligent though you have committed this mistake.
हम्म हम्म
ऐसा भी हो जाता है, ये बात नहीं, लेकिन हमारी जो आइडेंटिटी है वो बचपन में बन जाती है। अगर आप अपनी आइडेंटिटी को कभी भी बदलना चाहते हैं, अपनी सेल्फ इमेज को, आइडेंटिटी को, सेल्फ इमेज को, एक बहुत अच्छी सेल्फ आई मीन मैं एनएलपी की टेक्निक आपके साथ शेयर करूंगा। आप सब लोगों के साथ ये टेक्निक आप करिएगा इसी समय। अगर मैं आपसे कहूं कि आप उन लोगों को सोचिए, उन लोगों के बारे में सोचिए जिनको आप बहुत सक्सेसफुल मानते हैं, तो आप या रिच मानते हैं या रोल मॉडल्स मानते हैं या ट्रांसफॉर्मर मानते हैं या चेंज मेकर मानते हैं, तो आपको बहुत सारे लोगों की इमेज आपके माइंड के अंदर आ जाएगी।
माइंड में आ जाएगी।
अब जैसे मैं कहूँगा कि इन लोगों की इमेजेस को देखिएगा, ये कैसी दिखती हैं, ये कलरफुल हैं या ब्लैक एंड वाइट है, इनकी ड्रेसेस कैसी हैं, ये थ्री डायमेंशनल है, इनका बोलने का ढंग कैसा है। और फिर मैं कहूँगा चलो इनको भूल जाओ, अब आप अपने बारे में सोचो, तो अधिकांश लोग कहेंगे कि सर मेरी तो इमेज ही नहीं आ रही है।
हम्म।
कुछ लोग कहेंगे सर मेरी इमेज आ रही है लेकिन छोटी आ रही है। कुछ कहेंगे सर मेरी ब्लैक एंड वाइट आ रही है। कुछ कह रहे हैं सर ये मेरी आवाज़, मेरी इमेज में तो आवाज़ ही नहीं है, इन वाली में तो ये आ रही है, wow these are the wonderful people. तो मैं लोगों से कहता हूं कि जहां पर आपके सबकॉन्शियस ने रिच या ट्रांसफॉर्म्ड या रोल मॉडल्स को रखा हुआ है, उस जगह पर आप नहीं हैं, वहां पर आप है ही नहीं।
वहाँ अपने आप को रिप्लेस करो।
तो खुद सोचिए कि आप ही के सबकॉन्शियस ने आपको उस जगह पर नहीं रखा जहां पर आप बढ़िया सेल्फ इमेज के लोगों को रख रहे हैं। बस आपको इतना करना है कि इमेजिन करो कि धीरे से आप उन लोगों के बीच में स्पेस क्रिएट कर रहे हो और अपनी इमेज को वहां ला रहे हो।
जी।
ये सिर्फ 20 बार रिपीट कर लें इसी समय बैठकर, और इमीडिएटली आपके माइंड में एक ऐसा फिक्सेशन आ जाएगा कि आपको उन लोगों के बीच में आपकी इमेज आएगी। इस समय आपके 80 बिलियन ब्रेन सेल्स को ये पता है कि तुम वही हो जैसे बाकी रोल मॉडल्स हैं, और वो आपको वैसा ही ट्रीट करेगा और आप उसी तरह से बड़े गोल्स को सिर्फ बनाएंगे ही नहीं बल्कि उनको पूरा भी करेंगे, क्योंकि अब आपकी सेल्फ इमेज वैसी हो गई है जैसी आपके रोल मॉडल्स की है।
जी, ग्रेट। जी।
कभी भी बदल लीजिएगा।
ग्रेट। मैंने बताया भी था अभी आपको, ऐसे बदला जा सकता है। मैं तो उसी एग्जांपल से आपको बता देता हूँ दोबारा से। जब इंस्टीट्यूट हम रन करते तो भाई ये कोचिंग इंस्टीट्यूट का टीचर इंडस्ट्रियलिस्ट कैसे बन सकता है, उसके बीच में उनका क्या काम। तो मैंने कहा ना कि पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जब हमने मेंबरशिप ली तो हमने कहा ठीक है, अब हमने मेंबरशिप ली है, अब हम इनकी ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे, इन लोगों से मिलेंगे, इनसे चीज़ें देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे और हम भी इंडस्ट्रियलिस्ट बनेंगे। कोचिंग टीचर, टेक्निकल एजुकेशन का टीचर कह रहा है कि मैं इंडस्ट्रियलिस्ट बनूंगा, बिजनेस ओनर बनूंगा। तो हमने इमेजिनेशन में डिसाइड किया कि would like to be a manufacturer, trader और इंपोर्टर, एक्सपोर्टर और इंडस्ट्रियलिस्ट।
yes,
तो धीरे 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 लोग वो सर्कल में आते गए। आज हमारी इंडस्ट्री है। आज दोस्तों की बात करूंगा तो कम से कम सौ ऐसे दोस्त होंगे जिनकी पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, उनमें से बीस ऐसे होंगे जिनका आईपीओ भी है। तो उसी चीज़ को विजुलाइज करते करते हम वो चीज़ें अचीव करना शुरू कर देते हैं। बचपन से ही बिलीव बनता है। अगर आप स्टूडेंट हैं, आप यंगस्टर हैं, तो अपना बिलीव डेवलप करें। अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों के बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग बनाएं। मैं तो हमेशा कहता हूँ अपने बच्चों से भी कि बेटा जो आप कर रहे हो ना वो बहुत बढ़िया है, इससे और बेटर कर सकते हो तो और बेस्ट, वरना जितना किया वो भी सुपर है। वो वाइफ कहती है तुम तो इनको लिबर्टी दे देते हो कि मेरा बेटा कहता है ना डैडी आज कोचिंग नहीं जाना, आज मुझे ये काम करना है। मैंने कहा ठीक है पहले ये कर ले, कोचिंग बाद में देखेंगे। कह रहे कोचिंग वाले सर का फ़ोन आएगा, मैंने कहा उनको मैं समझा दूंगा भाई मेरा बेटा कुछ और कर रहा है। कह रहे आप अकेले ऐसे पेरेंट्स हैं, वाइफ कहती है आप अकेले ऐसे फादर हैं, वरना फादर तो कहते हैं बेटे कोचिंग नहीं जाएगा तो मैं तेरी ऐसे ऐसी कर दूंगा, <laughs> या सर का कॉल आएगा तो मैंने कहा सर को मैं समझा दूंगा, बस तू मुझे बता दे करना क्या है।
तो मेरे बच्चों को ये पता है कि बेटे जो कर रहे हैं बेस्ट करेंगे और ये चीज़ें लाइफ डिसाइड नहीं करती, आप और आगे जाएंगे।
ग्रेट,
हमने ऐसा बिलीफ सिस्टम अपने बच्चों को दिया है।
बहुत बढ़िया।
तो सर ये तो बात रही उस घटना की, उस चीज़ों की। मैं सर ये चाहता हूँ कि आपके साथ मिलकर हम लोग एक सीरीज़ शुरू करें और उस सीरीज़ में, क्योंकि लोगों के बहुत सारे प्रश्न होते हैं, लोगों के मन की बहुत सारी दुविधाएं हैं जो बिलीफ सिस्टम से रिलेटेड है, उनके मन के प्रश्न हैं, उनकी, अ, परेशानियां हैं, जो वो कुछ करना चाहते हैं उसके बारे में किसी डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं। किसी वर्कशॉप में अगर जाते हैं, सेमिनार में जाते हैं, तो वहाँ ओपन पब्लिक होती है बहुत सारी, होता है कभी सौ लोग दो सौ लोग आपके वर्कशॉप में भी पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार लोग मैंने देखे हैं आपके ऑडिटोरियम में बैठे होते हैं।
Right, right, राइट, राइट,
तो इतने सारे लोगों के बीच में बंदा डर के अपनी बात नहीं रख पाता, नहीं कह पाता, या कई बार मौका नहीं मिल पाता।
राइट,
तो मैं ये चाहता हूँ कि हमको एक ऐसी सीरीज शुरू करें जिसमें लोग अपनी समस्या हमारे पास भेजें, हमारी मेल आईडी पर भेजें, उनका नाम, उनकी जानकारी, उनकी इन्फॉर्मेशन गोपनीय रखी जाएगी।
राइट, right, राइट, बिल्कुल,
हम ये कहेंगे कि सपोज कोई जम्मू कश्मीर से है, हमने कहा भाई ठीक है दिल्ली का एक राम बंदा, उसकी एक घटना मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
हाँ,
मतलब वो मूवीज़ में देखते हैं ना कि आ, परिस्थितियों को समझते हुए समय, और समय को समझते हुए परिस्थितियों के अनुसार स्थान व व्यक्ति का नाम बदल दिया गया है।
राइट, नाम बदल कर, हाँ, हाँ, और बदला जा रहा है, हाँ, हाँ,
तो इस तरह की हम एक सीरीज लेकर आए। एक ईमेल आईडी हम लोग यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देंगे और यहाँ भी एक ईमेल आईडी लिख देंगे।
बहुत बढ़िया।
आप मेल पर अपनी जो भी प्रॉब्लम आपकी लाइफ की रही है या जो आप करना चाहते हैं उसके बारे में हमें शेयर करें।
कोई ऐसी स्टोरी जो आपके पास आई मीन आपको पेन दे रही है और आप उससे बाहर भी निकलना चाहते हैं, I will be sharing not only NLP बल्कि मैं आपको हिप्नो पैटर्निंग भी आपको सिखा रहा हूँ अमित जी के साथ।
जी तो सर इसी तरह से हम लोग एक सीरीज शुरू करते हैं और जैसे रिस्पॉन्स आएगा उसको हम कंटिन्यू करते जाएंगे, है ना सर।
Sure, राइट, डन,
तो ये आज के कार्यक्रम से मैं जो, आ, आप लोगों के लिए गिव अवे जैसे बोलते हैं ना, तो गिव अवे हो गया आपके लिए, टेक अवे मैं बोलता हूँ कि आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ मैं एक ऐसा प्रोग्राम जहाँ पर हम आपकी समस्या का समाधान बिना आपकी समस्या को उजागर किए आपकी समस्या का समाधान आपके लिए लेकर आएंगे। तो इसी तरह से आप हमारे वीडियोस को पसंद करते रहें, देखते रहें, शेयर करते रहें, कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा। और राम सर को तो रेगुलर आप उनके यूट्यूब चैनल पर, राम सर तो उस समय से ट्रेनिंग कर रहे हैं जब न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट आया करते थे, वो दस रुपये पर वर्ड के हिसाब से एडवर्टीजमेंट होते थे, ब्लॉक एडवर्टीजमेंट, फिर क्लासीफाइड डिस्प्ले और ये, और आज तो डिजिटल का ज़माना है।
right,
आप चीज़ों को शेयर करें और जो भी प्रश्न आपके मन में हो वो जो ईमेल आईडी है उस पर अपनी स्टोरी शेयर करें। हम लेकर आएंगे इस सीरीज़ में आपके हर सवाल का जवाब। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari और मेरे साथ श्री ram verma sir.
thank you,
Verma sir, हम दोनों मिलकर आपके सुनहरे भविष्य की कामना करते हैं।
thank you very much.
जय हिंद, जय भारत।